हेलो, नमस्कार, कैसे हैं आप? बिल्कुल हर बार की तरह आप स्वस्थ होंगे, खुश होंगे और ऐसे ही रहिए, हंसते रहिए, खिलखिलाते रहिए। साथ ही साथ Magnet Brains पर आप वीडियो देखते रहिए। मैं लाली वर्मा आप सभी का Magnet Brains Hindi medium में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। प्रिय विद्यार्थियों, लेकर आई हूँ आपकी क्लास, जी हाँ, आपकी कक्षा ग्यारहवीं की दिगंत भाग एक, जो कि हिंदी पाठ्य पुस्तिका है, उसका पाठ दस हमने शुरू कर दिया है और आज हम पाठ दस सूर्य के करेंगे बहुविकल्पी प्रश्न, जिसके रचयिता हैं, जिसके लेखक हैं ओदोलेन स्मेकल। आशा करती हूँ आपने प्रीवियस दोनों वीडियोस देख लिए होंगे, जिसमें पाठ की व्याख्या बड़े ही बहुत अच्छे तरीके से की गई है, क्योंकि सच में ओदोलेन स्मेकेल के इस रचना के बाद हम और गहराई से जान पाए हैं कि सूर्य का विस्तार क्या है, या यूं कहें कि और कितने अनेकों नाम हैं जिनसे संभवतः अब तक हम अपरिचित थे। तो आइए अब मैं आपसे करूंगी प्रश्न जो कि यहाँ रहेंगे और जानना चाहूंगी कि जो भी आपने प्रीवियस वीडियो में देखा, सुना या पढ़ा वो आपको याद है या भूल गए। चलो भाई, तो शुरू करते हैं इसी आशा के साथ कि आपको सब कुछ याद होगा। पहला प्रश्न दिया है, सूर्य के रचनाकार हैं कौन, बताएं। ओदोलेन स्मेकल, हरिशंकर परसाई, कृष्णा सोबती, कुमार गंधर्व। सूर्य जो रचना है उसके रचनाकार का नाम बताएं आप। तो इसमें संभवतः आपको बिल्कुल भी समय नहीं लगेगा और आप सभी आंसर दे चुके होंगे। तो पहले प्रश्न का जो आपने उत्तर दिया होगा ए बी सी डी में से आपने ए को चुना होगा, तो यदि ए को चुना है तो आपका जवाब है एकदम सही। ये तो रही पाठ और पाठ के रचनाकार से संबंधित प्रश्न, लेकिन अब धीरे धीरे चलिए मेरे साथ कुछ ऐसे प्रश्नों से आपका सामना होने वाला है जिसमें आपको बड़े सोच और सूझबूझ की आवश्यकता पड़ेगी। साथ ही साथ यदि आपने बहुत अच्छे से व्याख्या पढ़ी है, सुनी है, वीडियो देखा है, तो बिल्कुल तुरंत आप समय से पहले आपके कमेंट सेक्शन में अपना आंसर लिख सकते हैं। ठीक है, चलते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। ओदोलेन स्मेकल की रचना है। पहला दिया है सूर्य, दूसरा दिया है पृथ्वी, तीसरा दिया है स्त्री और चौथा दिया है महिमा।
हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल, इसमें भी आपने उत्तर दे दिया है कि भाई दूसरे का उत्तर भी ए है, पहला है। का ख गा घ को ए बी सी डी के रूप में भी आप उत्तर लिख सकते हैं। बिल्कुल। अब चलते हैं तीसरे प्रश्न की ओर। किस्मत से बड़े अच्छे दोनों प्रश्न आए हैं और आपने दोनों के सही उत्तर दिए हैं। अब चलते हैं तीसरे की ओर। हाँ, अब देखते हैं किसको याद है। ओदोलेन स्मेकल का जन्म हुआ था, कब हुआ था? 14 सितंबर 1926, 15 अगस्त 1926, 14 अगस्त 1928 या इनमें से कोई नहीं। 1926, 1926, 1928। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि सन तो दोनों समान है, लेकिन महीने और तिथि में अंतर है। 14 सितंबर है और 15 अगस्त है। फिर यहाँ 14 अगस्त है लेकिन सन 1928 है, और ये तो अलग ही दिया है। किसको याद है? बिना ताके झांके किताब में नहीं देखना है, उसके साथ आपको बताना है कि लेखक ओदोलेन स्मेकल का जन्म कब हुआ था। ए, बी, सी, क्योंकि डी तो नहीं है। 14 सितंबर 1926, 15 अगस्त 1926 या फिर 14 अगस्त 1928, यही है इसका सही जवाब। तो तीसरे का हो जाएगा सी। चलो भैया, जिन्होंने आंसर दिया उनके लिए तो काबिल तारीफ और बहुत बढ़िया। जब कॉन्सेप्ट क्लियर होता है तो प्रश्न किसी भी तरह से कुछ भी आ जाए हम उसका उत्तर दे सकते हैं। इस पाठ में हमने सूर्य के अनेक ऐसे नामों के बारे में पढ़ा है जो सच में हमने कभी सुना नहीं था। जैसे कई ऐसे नाम हैं जो हिंदी महीनों के आधार पर चैत्र में कुछ और कहा जाता है सूर्य को, वैशाख में कुछ और, जेठ में कुछ और। चैत, वैशाख, जेठ, आषाढ़, सावन, भादो, कुंवार, कार्तिक, अगहन, पूस, माघ, फागुन, 12 महीनों के 12 नाम हैं अलग-अलग कि किस महीने में सूर्य की आराधना किस नाम से की जाती है। ये भी इस पाठ में हमने पढ़ा। अब हम चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। ओदोलेन स्मेकल भारत द्वारा किस वर्ष विश्व हिंदी पुरस्कार से सम्मानित हुए?
ओदोलेन स्मेकल भारत द्वारा किस वर्ष विश्व हिंदी पुरस्कार, कौन से वर्ष विश्व हिंदी सम्मेलन होता है उसी में ओदोलेन स्मेकल विश्व हिंदी विश्व हिंदी पुरस्कार से सम्मानित किए गए थे। तो वो कौन सा वर्ष था? पहला दिया है सन 1924। अब जिसको जन्म की तिथि याद होगी वो कहेंगे क्या ऑप्शन दिया है, क्या विकल्प दिया है। जैसे 1928 में तो वे जन्मे ही थे, 1924 तो बिल्कुल हो ही नहीं सकता, एक और नहीं हो सकता। 1928 में उनका जन्म हुआ तो ये गलत। 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, ना तो ये हो सकता, ये दोनों तो कट चुके हैं, ना तो 24 है सही ना 35 है। फिर अब बचे हैं सन उन्नीस सौ उन्यासी और 1975। इन दोनों में से एक विकल्प है बिल्कुल सही, जिसमें उन्हें विश्व हिंदी पुरस्कार से पुरस्कृत किया गया था। माइंड में क्लिक हो चुका है कि हाँ, यही वो सन था, यही वो वर्ष था जब ओदोलेन स्मेकल को विश्व हिंदी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। क्या आप मेरा इशारा समझ रहे हैं? का और घ तो बिल्कुल जा चुके हैं, ए और डी तो क्रॉस, अब बचे बी और सी। तो किसको लगता है कि उत्तर मेरे मन में क्या चल रहा है और <laughs> सही क्या है? क्या मेरे मन में जो चल रहा है वो सही है? जल्दी जल्दी लिख दीजिए फटाफट कि चौथे का उत्तर होगा बी। ठीक है, चौथे का उत्तर है बी, सन उन्नीस सौ उन्यासी। उन्नीस सौ उन्यासी में विश्व हिंदी पुरस्कार से सम्मानित हुए थे। ठीक है, अगला, ओदोलेन स्मेकल किस विश्वविद्यालय से हिंदी में एमए और पीएचडी किए? कोलकाता विश्वविद्यालय से, काशी विश्वविद्यालय से, पटना विश्वविद्यालय से या ग्राहा के चार्ल्स विश्वविद्यालय से? ओदोलेन स्मेकल ने हिंदी से एमए भी किया, हिंदी से पीएचडी भी किया और वे विश्वविद्यालय में प्राध्यापक के रूप में भी उन्होंने कार्य किया। साथ ही साथ विभाग अध्यक्ष भी रहे अपने देश में। हिंदी से जुड़ा हुआ जो विभाग है उसमें वे विभाग के अध्यक्ष भी रहे थे। तो अब प्रश्न ये पूछा है कि एमए और पीएचडी उन्होंने कौन से विश्वविद्यालय से किया? कोलकाता विश्वविद्यालय, काशी विश्वविद्यालय, पटना विश्वविद्यालय या ग्राहा के चार्ल्स विश्वविद्यालय? बताओ।
कुछ कुछ सोचो जरा कि क्या हो सकता है, कुछ तो अनुमान लगाओ कि कोलकाता हो सकता है क्या, काशी, पटना। कोलकाता को हटा दें क्या? चौथे को बिल्कुल हटा देते हैं, पक्का? कहीं यही तो नहीं सही जवाब। कोलकाता, काशी और पटना, इन तीनों में से आपको क्या लगता है? ए, बी, सी। क्या सी आपको सही उत्तर लग रहा है या फिर डी बिल्कुल गलत लग रहा है? अरे भैया, ग्राहा के चार्ल्स विश्वविद्यालय से उन्होंने विश्वविद्यालय से ही एमए तथा पीएचडी किया। ठीक है, अब हम चलते हैं छठवें प्रश्न की ओर। यहां हम देखेंगे छठवां, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां। ठीक है, ओदोलेन स्मेकल अभिरुचि, ओदोलेन स्मेकल की अभिरुचि किस विषय में थी? किस विषय में उनकी अधिक रुचि थी, इंटरेस्ट था? अमेरिकी स्वतंत्रता, रूस का साम्यवाद, आधुनिक भारत या चीन का साम्यवाद? किस विषय, मतलब यहाँ हिंदी, अंग्रेजी, गणित या सामाजिक विज्ञान, इस तरह के विषय की बात नहीं हो रही है कि उनके मन में किस ओर जाने की इच्छा थी। अमेरिकी स्वतंत्रता से वे पूरी तरह से उस ओर उनका रुझान था, अभिरुचि थी, या रूस के साम्यवाद से संबंधित उन्हें लगाव था जिसमें वो पूरी तरह से इन्वॉल्व भी हुए, शामिल भी हुए, या फिर आधुनिक भारत में क्या चल रहा है, क्या हो रहा है, परिवर्तन कैसे हुए हैं, इसमें इनकी रुचि थी, या फिर चीन के, चीन के साम्यवाद में। क्या अनुमान लगा सकते हैं? यदि आपको सही पता है तो अनुमान की आवश्यकता नहीं। जीवन परिचय में हमने पढ़ा था कि ओदोलेन स्मेकल की इसमें अधिक, या यूं कहें कि इस, इस क्षेत्र में उनकी गहरी अभिरुचि थी। तो वो कौन सा क्षेत्र था? अमेरिकी, रूस, आधुनिक भारत या फिर चीन? तो बच्चों, यहां पर उन्हें आधुनिक भारत, क्योंकि यूं तो वे विदेश मूल निवासी थे, ठीक है, लेकिन भारत और भारत की जो भाषा हिंदी थी उसके प्रति उनकी गहरी आस्था भी थी। आप देख सकते हैं कि विदेशी मूल के होते हुए भी उन्होंने हिंदी से एमए किया, पीएचडी की और अपने हिंदी विभाग के अध्यक्ष भी रहे, विश्वविद्यालय में प्राध्यापक की भूमिका भी अदा की, बखूबी उसको निभाया। साथ ही साथ उनकी जो रुचि थी वो आधुनिक भारत के प्रति अत्यधिक थी। थी भारत में क्या चल रहा है, किस तरह, मतलब क्या है क्या नहीं। एक और यूरोप के निवासी थे फादर कामिल बुल्के, नाम सुना है आपने? यूरोप के रैम्स चैपल शहर में उनका जन्म हुआ था। फादर कामिल बुल्के, मैं नाम लिखना जरूर चाहूंगी, हो सकता है आपने उनके बारे में सुना हो। यूरोप के निवासी थे फादर कामिल बुल्के। ये इनके मन में भी भारत और भारत की संस्कृति, साथ ही साथ भारतीय भाषा हिंदी के प्रति गहरी आस्था थी। भारत में अंतिम, अपने जीवन के अंतिम 47 इयर्स, 47 वर्ष इन्होंने भारत में ही बिताए। और भारत में ही जब उन्होंने, यूं तो क्रिश्चियन थे वे फादर कामिल बुल्के, परंतु जब उनकी गुरु दीक्षा हुई तो उन्होंने एक शर्त रखी, और जो दीक्षा लेता है उसकी एक शर्त मानी जाती है। तो पता है उन्होंने क्या शर्त रखी? कि मैं अपने देश यूरोप को छोड़कर हमेशा के लिए भारत जाना चाहता हूं। बड़े चकित हो गए थे सब लोग, बहुत चकित हो गए थे, जबकि ऐसा नहीं है कि वे अकेले थे, उनका परिवार था, माता पिता भाई बहन सब थे, इंजीनियरिंग के छात्र थे। किसी को क्या पता कि इनके मन में चल क्या रहा है। उन्होंने भारत आने की कही, चूंकि नियम था कि उसकी शर्त मानी जाती है जो दीक्षा लेता है, तो उनको भारत भेजा गया। तो भारत केवल वे यात्रा के उद्देश्य से नहीं आए थे, वे यहीं रहे, यहीं बसे। और उन्होंने पहले ही कह दिया था कि जब भी मेरे जीवन का अंतिम समय होगा तो मेरा अंतिम संस्कार भी भारत भूमि में ही किया जाए। भारत भूमि के प्रति फादर कामिल बुल्के की असीम आस्था को देखकर सच में हमें भारतीय होने पर और गर्व होने लगता है। उनके मन में भारत की संस्कृति, परंपरा, रीति रिवाज सबको लेकर गहरी आस्था थी। खास तौर से वे भारतीय भाषा हिंदी को अपने हृदय में बसा कर रखते थे। हिंदी भाषा को राष्ट्रभाषा बनाने के लिए उन्होंने अथक प्रयास किए। और जब कभी भी भारतीयों द्वारा भारतीय भाषा हिंदी की उपेक्षा करते हुए सुनते थे ना, <laughs> बड़ी मतलब सोचते थे कि क्या लोग हैं जो रहते भी वहीं हैं, खाते भी वहीं की हैं और निंदा भी वहीं की करते हैं। यूं तो फादर कामिल बुल्के की आ, के बारे में सर्वेश्वर दयाल सक्सेना जी ने लिखा है।
क्या था, मानवीय करुणा की दिव्य चमक, कक्षा 10वीं एनसीईआरटी में पाठ है। तो उनके बारे में बड़ा ही सुंदर ये संस्मरण लिखा है, सब कुछ लिखा है कि वे शीतलता प्रदान करने वाले थे, देवदार के वृक्ष की तरह। और इसी तरह से आज जब मैं ओदोलेन स्मेकल के बारे में पढ़ती हूँ तो उनके मन में भी भारत को लेकर इतनी रुचि, आस्था, ये सब थी, तो मुझे फादर कामिल बुल्के याद आ गए। तो यहाँ पर बेटा छठवें का जो उत्तर है वो सी होगा। ठीक है, अब हम चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। ओदोलेन स्मेकल भारत विद्याविद, यूरोपीय विद्वानों की परंपरा की एक क्या थे? आधुनिक काल, आधुनिक कड़ी, आधुनिक समाज, उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर आप सोच सकते हैं बिल्कुल सही जवाब होगा आधुनिक कड़ी थे। कड़ी मतलब जोड़ने का जो काम करती है, तो यहाँ पर सातवें का बी हो जाएगा। मिथिराइयों के अनुसार सूर्य का जन्म दिवस कब है? मिथिराई एक धर्म था जो सूर्य की उपासना करते थे, और हमने इस पाठ में ये भी पढ़ा कि ना केवल भारत में अपितु संपूर्ण ब्रह्मांड में सूर्य को आराध्य माना जाता है। तरह तरह से अनेक नामों से, कोई सूर्य को किसी नाम से पूजता है, कोई कुछ, लेकिन पूजा तो सूर्य देव की की जाती है। मिथिराई भी थे जिन्होंने सूर्य का जन्म दिवस भी मनाया, और जो ईसाई धर्म है अभी वर्तमान में, उन्होंने मिथिराइयों से वो तिथि ले ली और उसको दूसरे नाम से अब मनाते हैं, ऐसा लिखा है इस पाठ में। तो मिथिराइयों के अनुसार सूर्य का जन्म दिवस कब है? 1 जनवरी, दूसरा दिया है 23 मार्च, तीसरा 25 दिसंबर, चौथा 24 जून। मिथिराई के अनुसार इसमें एक सही तिथि है और वो तिथि अब ईसाइयों की प्रमुख तिथि बन गई है। हिंट समझ में आई? जी हाँ, 25 दिसंबर ही इसका सही जवाब होना चाहिए। इससे पहले ईसाई 1 जनवरी को क्रिसमस मनाते थे, शायद ऐसा कुछ हमने देखा था। तो 25 दिसंबर को ही सूर्य का जन्म दिवस मनाया जाता है। सूर्य शीर्षक निबंध कहां से संकलित है? पहला दिया है ये देवता कहां से आए, दूसरा भारतीय लोक कथाएं, तीसरा भारत के नव रूप, चौथा तेरे दान किए गीत। आप बिल्कुल सोचिए, समझिए और बताइए कि ये देवता कहाँ से आए, भारतीय लोक कथाएं, भारत के नवरूप या तेरे दान किए गीत। क्या लगता है कि दो कौन-कौन से नहीं हैं? पहले तो उनको अपन हटा देते हैं, 50-50, ठीक है। तो तेरे दान किए गीत नहीं लग रहे हैं और ये दोनों नहीं लग रहे हैं मेरे अनुसार। क्या आप मुझसे सहमत हैं? तो थम्स अप दीजिए कमेंट सेक्शन में। और इनमें से ये दो तो इसके आंसर नहीं है पक्का, भारत के नवरूप और तेरे दान किए गीत। तो ये देवता कहां से आए और भारतीय लोक कथा, इनमें सही जवाब होना चाहिए। तो सूर्य को देवता तुल्य माना है, तो ये देवता कहां से आए ही इसका सही जवाब होगा। ठीक है, अब हम चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। वेदों में सूर्य को क्या बताया गया है? पहला, ऊर्जा का अक्षय स्रोत, जिसकी ऊर्जा कभी नष्ट नहीं होती। दूसरा, शक्ति का अक्षय स्रोत। तीसरा, ऊर्जा और शक्ति का अक्षय स्रोत, या इनमें से कोई नहीं। इनमें से कोई नहीं तो है ही नहीं। ऊर्जा का अक्षय स्रोत भी माना है, शक्ति का अक्षय स्रोत भी माना है, तो इसका अर्थ तो यही हुआ कि ऊर्जा और शक्ति का अक्षय स्रोत ही सूर्य को वेदों में बताया गया है। हम्म अगला, अब हम चलते हैं अगले 11 से 15 प्रश्नों की ओर। तो ग्यारहवा, बारहवा, तेरहवा, चौदहवा और पंद्रहवा। सूर्य का विवाह किसके साथ हुआ? तारा, अर्पणा, श्वेता या संज्ञा? कहानी बताई है कि उनकी पत्नी ये थी, फिर ऐसा हुआ, फिर वे वेश बदलकर कहीं चली गईं, फिर सूर्य उनकी तलाश में भटकते रहे, फिर उन्होंने भी वही वेश धारण कर लिया। पढ़ा था हमने। तारा, अर्पणा, श्वेता या संज्ञा। संज्ञा ही है सही जवाब। ठीक है, अगला, संज्ञा किसकी पुत्री थी? पहला वैवस्वत मंद, दूसरा विश्वकर्मा, तीसरा इंद्र, चौथा वरुण। तो संज्ञा जो थी वो विश्वकर्मा की पुत्री थी, जिनका विवाह सूर्य के साथ हुआ। संज्ञा घोड़ी का रूप धारण करके कहां चली गई? जब संज्ञा सूर्य का तेज बर्दाश्त नहीं कर पाई, या बर्दाश्त करने से अब नहीं कि हद सा हो जाती है जब, तो वे अपना रूप बदल कर वहां से चली गई। घोड़ी, अश्विनी लिखा है, अश्व मतलब घोड़ा, अश्विनी मतलब घोड़ी, ठीक है। तो वे अश्विनी का रूप धारण करके चली गई थी। कहाँ? पहला दिया है तीर्थाटन करने, दूसरा तप करने, तीसरा अपने पिता विश्वकर्मा के घर, या फिर इनमें से कोई नहीं।
अब पहले तो आप ये बताएं कि दो कौन से हैं जो गलत हैं, एकदम गलत। पहला और चौथा तो एकदम गलत है। अब बचे दो, तप करने या अपने पिता के घर। पिता के घर भी वे नहीं गई थी, क्योंकि वे तो गई थी तप करने। बिल्कुल सही जवाब। इसका जवाब भी होगा दूसरा, बी आंसर ही इसका सही होगा। सूर्य शतकम के रचयिता कौन हैं? सूर्य शतकम, पहला दिया है मयूर, दूसरा कल्हड़, तीसरा बाणभट्ट, चौथा भवभूति। सूर्य शतकम जिसमें सूर्य की उपासना की जाती है, आराधना की जाती है, पूजा की जाती है, तो इसके रचयिता जो हैं वे हैं कौन? बताओ क्या है? क्या मैं सही हूं? बिल्कुल। चलते हैं पंद्रहवें प्रश्न की ओर। वेदों में प्रकाश और ऊर्जा का अक्षय स्रोत कहा गया है किसे? सूर्य, मंगल, चंद्रमा या शनि? वेदों में प्रकाश और ऊर्जा, इसी के साथ साथ शक्ति भी है। अक्षय स्रोत जिसकी शक्ति कभी क्षय ना हो, नष्ट ना हो, हमेशा एज इट इज रहे। तो किसको बताया है? सूर्य, मंगल, चंद्रमा या शनि? तो यहां उत्तर आ जाएगा सूर्य। ठीक है, बहुत सही। तो प्यारे बच्चों, ये थे पाठ 10 सूर्य के वस्तुनिष्ठ प्रश्न, बहुविकल्पी प्रश्न। आशा करती हूँ आपने ध्यान से सुना, समझा और सही विकल्प भी लिखे। इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। Bye, thank you so much.